चातरपूर में मा और उसके दो लाड़ों ने हवानियत की हदे पार करते हुए एक यूवती के सांद जबजस्ती करने की कोशिश की जैसे तैसे अपनी जान बचाकर यूवती वहां से भाग निकली और अपनी बहन से संपर्क करके पुलिस में मामला दच करवाया चातरपूर में पीड़ीत यूवती की हूषक के सामने रहने वाली महीला बिबबो अहिरिवास से पहचान होगी जिसके बाद यूवती का महीला के घर आना जाना शुरु हो गया इस समय बाद महिला ने युवती को घुवारा वाले घर बुलाया और अपने बेटे धनीराम को उसे लेने भेजा जैसे ही युवती महिला के घर आती है आरोपी महिला युवती को कमरे में भेज देती है जहां उसका बेटा मौजूद होता है और युपती से जबरस्ती करने की कोशिश करता है युपती वहाँ से भाग निकलती है और फॉरन अपनी बहन से संपर्थ कर उसको घुवारा बुलाती है और बहन के साथ जाकर पुलिस में FIR दर्श करवाती है जिसके बाद पुलिस महिला और उसके बेटों को गिरफतार कर म तक आमले की पूरी जाच में लग जाती है जानकारी के मुथाबिक महिला पहले भी देवापार चलाने के आरोप में गिरफतार हो चुकी है दो कि पुलिया को इसी उचाथी के रहने वाज़े इसमें जो लोग इख लाद नाम जबतार वादी किया वो खबरें जो आपके काम की है, वो खबरें जो आपके लिए जरुरी है, हर आम और खास से चुड़े मसले, हर मसले का सट्यक विश्लेशा, हम करते हैं सत्यका अनवेशा, तखल नियूज, आपके अफ्रे, आप देख रहे हैं, तखल नियूज, येशाल नियूज, चिजसे मिए हैं, तखल आपके लाटें, हर मसले को जड़ा हैं, लोगगर के दिना झाइबत.."